हलो फ्रेंड्स वेलकम टो यूरों चैनल सिविल्स तैयारी आज जोग्रफी की जियो मॉर्फोलाजी सीरीज की लेक्चर नमबर थ्री में आप सब का स्वागत है आज हम अर्थ के मैंगेटिसम की बात करेंगे मैंगेटिसम पे दो लेक्चर्स होंगे यह आज का पहला लेक्चर है तो आज हम समझेंगे की मैंगेटिक फील्ड का मीनिंग क्या होता है डाइनमो थियोरी क्या है पिशले लेक्चर्स में हमने डाइनमो थियोरी की बात की थी तो आज देखेंगे डाइनमो थियोरी क्या होत ऩ考ते हैं अब के दोगनेटिक है हैं किया है जुě सिद्वायो से फेरश तको बहुता है दिए गलीसिति पूता है तो इसатив से सिर्देश फ़ींजमा मेसलिक साइबDburg तो इन दोनों के बीच में जो एंगल आता है उसको हम डेकलिनेशन बोलते हैं अब अगर यह राइट साइड होगा इस्ट साइड होगा मतलब यह आपका मैगनेटिक नॉर्थ है इसके इधर इस साइड है तो यह पॉजिटिव डेकलिनेशन होगी और अगर इसके वेस्ट होते हैं और मैगनेटिक इनकलिनेशन इसको हम डेकलिनेशन भी बोलते हैं तो अभी हमने डेकलिनेशन में क्या देखा था कि कितना आपकी मैगनेटिक कॉमपास वाली जो नीडल है वह आपके ट्रू नॉर्थ से कितना एंगल बना रही है उसको हम मैगनेटिक डेकलिनेशन बोलते हैं, अब magnetic inclination थोड़ा सा उससे related है, थोड़ा सा different है, यह देखिए magnetic needle है, दुबारा हम नौर साउथ बना देते हैं, यह magnetic needle है, और हमने एक horizontal अपना कीचा हुआ है, magnetic lines के का जो एक horizontal field हो, magnetic lines आपको पता है, horizontally जाती है, तो अब यह horizontal से कितना आपका magnetic compass कितना angle बनाएगी, उस angle को जो है, magnetic dip कहा जाता है, या फिर magnetic inclination कहा जाता है, ठीक है, तो simple terms में, जब vertical से जो है, angle बनता है, आपके compass का, तो vertical से angle को हम magnetic declination बोलते हैं, और horizontal से angle को हम magnetic inclination बोलते हैं, तो आज की lecture series में इतना ही, अगर आपको पसंद आया हो, तो like करना न बूलें, हमारे चैनल को subscribe करें, youtube.com slash civils तयारी official, telegram चैनल को आप PDF के लिए जौइन कर सकते हैं, t.me slash civils तयारी, हमारा group ही है, t.me slash civils तयारी group, तो वहाँ पर भी आकर कि आप अपनी जो भी doubts हैं, उनको clear कर सकते हैं, उसके अलावा हमें आप Instagram पे follow कर सकते हैं, जहां पे हम map स सीरीज वहाँ पे चालू करने वाले हैं, अगर आप Instagram पे नहीं है, तो आप Facebook पे follow कर सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ां Facebook पर भी शेयर की जाती है, thanks a lot and have a good day. तो सबसे पहले देख लेते हैं कि magnetic field क्या होता है, magnetic field कोई भी magnetic field या कोई भी एक field अगर हम electric field की बात करें, या किसी भी force के field की बात करें, तो कोई field एक ऐसा region होता है, जहां पे कोई भी वस्तू किसी force को experience करती है, क्योंकि बाकी bodies वहाँ पे present हैं, तो अगर मान दीचे, यहां पे एक body है A, और एक body है B, अब B, अगर A के आसपास आकर के कोई force experience करें, तो B जो है किसी particular field में आ गई है, तो इस area को हम field कहते है, field कोई ऐसा region है, जहां पर body को force experience होती है, gravitational field का मतलब यह है, कि दो आपकी जो celestial bodies है, उनके बीच में अगर कोई body आ गई, छोटी body आ गई, तो वो जब gravity को experience करती है, जब वो force को experience करती है, celestial bodies की वज़े से उसको हम gravitational field कहते हैं, और जो force experience कर रहे है body, उसको हम gravity कहते हैं, electric field इसी तरह से, अगर objects जो है, एक electric field में आ जाते हैं, तो वो electric charge को experience करते हैं, एक particular field, electric field के अंदर, इसी तरह से magnetic field के अंदर, अगर कोई body आ जाती है, तो फिर वो electric current को भी determine कर सकती है क्योंकि आपको पता होगा कि electric current में भी magnetic properties होती है तो magnetic field जो है determine करते हैं कि electric current moving electric और charge को मतलब ये किस तरह से exert होगा या कभी-कभी magnetism की वज़े से electric current की जो movement होता है वो भी थोड़ा सा change हो जाता है तो ये सारी चीज़ा हम field में देखते हैं कि field में क्या आता है अब देखिए अगर हम बात करें कि एक simple bar magnet की field की बात करें तो आपने बचपन में इस तरह की lines बनाई होंगी 6-7 में हम बनाते थे हम एक bar magnet लेते थे और ये हम इस तरह की lines बनाते थे तो ये जो lines हैं अगर body इस area के आसपास आती है तो वो जो है magnetic field को experience करेगी तो अगर magnets आ गई पार magnet आप North और South pole है तो दोनों एक दूसरे को attract करके एकदम पास आ जाएंगी North pole को अगर आप North pole के सामने कर देंगे तो दोनों magnetic field repel करता है इसलिए दोनों magnets एक दूसरे से थोड़ी सी दूर चली जाएंगी तो ये हमारा field हो गया bar magnet का अब dynamo theory की बात करते हैं कि Earth का magnetic field कैसे generate होता है तो dynamo theory ये एक mechanism जो है प्रपोस करती है जिसके माध्यम से celestial body का मतलब कोई भी अगर heavenly body है उसको हम celestial body पूलते हैं तो dynamo theory ये प्रपोस करती है कि एक mechanism प्रपोस करती है जिसके तहट celestial body जैसे की Earth या कोई स्टार magnetic field को generate करता है और उसको sustain करता है बड़े time period के लिए और उस time period को हम astronomical time scale कहते है जो millions of years तक फैला होता है dynamo theory कहती है कि convection होता है outer core में और ये जब combine कर दिया जाए Coriolis effect के साथ तो इससे self-sustaining या geodynamic Earth's magnetic field जो है create हो जाता है तो अब Coriolis force क्या होती है Coriolis effect क्या है माल लीजे आप एक rotating stage पर है तो माल लीजे मैं यहाँ पर हूँ और ये stage rotate कर रहा है तो अभी मेरी position A है एक second के बाद मेरी position माल लीजे B हो जाती है फिर C हो जाती है अब जब मैं A position पे हूँ तो मैंने सीधी direction में एक ball फैंकी और उस ball को इधर रीच करना चाहिए ठीक है तो अर्थ की rotation की वजए से जो चीजें होती है वो सीधी न जाकर के थोड़ी से tilt हो जाती है और इसी tilt को जो है हम Coriolis Effect का नाम देते हैं देखिए हमने कल भी बात की थी कि हमारी जो एक आपकी physics की थियोरी होती है जो कहती है कि कोई भी body अगर motion में है तो वो straight line में motion continue करेगी जब तक उसके उपर कोई external force न लगाई जाए तो straight line में motion body continue कर रही थी rotation की वजए से क्या हुआ body थोड़ी सी tilt हो गई body के tilt को हमने किस force का नाम दिया है यह जो rotation की वजए से जो force create हुई है उसको हमने coriolis force नाम दिया है और इस effect को हम coriolis effect कहते हैं तो dynamo theory यह suggest करती है कि convection प्लस coriolis effect के होने से हमारी self-sustaining geodynamic earth का magnetic field बन जाता है इसलिए सालों साल तक gravity earth के उपर exist करती है तो अब आपकी मन में दिमाग question आ रहा होगा कि coriolis effect प्लस आपका convection किस तरह से magnetic field को generate करेगा तो हम mechanism देख लेते हैं सबसे पहली चीज़ क्या है earth का magnetic field earth के outer core में generate होता है यह चीज़ हमने कल वाले lecture से establish कर ली थी lower pressure अगर inner core में है इसका मतलब यह है कि metal जो outer core में है वो fluid होता है और आपका जो inner sorry lower pressure होता है outer core में inner core के comparison से तो outer core आपका जो है liquid है और inner core आपका solid है अब temperature जो difference है दोनों में outer core और inner core में almost 2000 degree के आसपास होता है outer core में 4400 degree centigrade temperature है और inner core में जो temperature है वो 6000 degree के आसपास है अब liquid में convection होता है convection का मतलब कि liquid की जो molecules होते हैं वो heat source के पास आते हैं heat source से heat absorb करके वो धूर चले जाते हैं इसको हम convection कहते हैं तो heat source जो है आपका उसमें inner core में जो heat source है उसमें क्या होगा compression की वज़े से heat का source हो जाता है उसके अलावा यहां से हमने देखा था कि latent heat जो होती है तो यह आपका एक source हो गया heat का उसके अलावा radio activity होती रहती है potassium, uranium, thorium और जितने भी हमारे radioactive substances हैं वो आर्थ के interior में बरीड हैं तो उनकी radio activity प्लस हमारी latent heat के release होने से total जो heat होती है वो काफी जादा increase हो जाती है inner core में तो inner core में temperature बहुत जादा है outer core में थोड़ा सा temperature कम है difference जो temperature का है pressure का difference और composition की difference की वज़े से convection current जो है generate हो जाते हैं तो molten state में iron होने की वज़े से जो iron के items हैं वो heat को absorb करने के लिए heat source के पास आते हैं मतलब की inner core के पास आते हैं inner core से वो heat को absorb करके दूर चले जाते हैं तो यह cycle एक तरह से चलती रहती है और इसको हम convection कहते हैं कोई भी आपका metal body होती है वो एक जगे से दूसरी जगे जाए तो हमने देखा था कि वो electric current generate करता है यही प्रॉसेसर जो बैटरीज वगरा में वर्क करता है तो इसके movement से continuous movement से आइरन के electric current generate हो जाता है और यह electric current magnetic field को produce करता है क्योंकि हमने यह भी पढ़ा हुआ है अपने physics की classes में बचपन में जब अपने physics की classes पढ़ी होंगी तब हमने बात की थी कि जब एक किसी तवायर के अंदर से electric current flow होता है तो magnetic lines एक बार magnet की तरह generate हो जाती है तो current के flow होने से current के प्रवायवेथ होने से आपकी magnetic field भी generate होती है तो जब liquid iron flow करेगा तो उससे electric current generate होता है और electric current के generate होने से magnetic field जो है produce होता है अब जब magnetic field प्रडूस हो जाएगा current flow हो रहा है एक जगे से दूसरी जगे जब continuous movement होता है iron का तो क्या हुँआ यहां पे हमने देखा कि पहली चीज़ मने देखी कि electric field generate हो गया तो electric current generate हो गया तो charge metal जो की इस electric field से पास होते हैं वो अपना जो है वो खुद के electric current जनरेट कर लेंगे और इसी से cycle continue होती है और self-sustaining loop बन जाएगी मतलब की एक particle अपना electric field जनरेट कर लेगा इसके electric field जनरेट होने के वज़े से आसपास के particle चार्ज हो जाएगे वो अपना electric field जनरेट कर के electric field जनरेट होने से magnetic field जनरेट होगा तो electric field से magnetism को बर्थ मिलेगा इस तरह से बहुत सारे सारे जो particles हैं सेरिया में वो magnetic field जनरेट कर लेंगे अब क्योंकि earth rotate भी कर रहे है रोटेट होने से क्या होगा इनका alignment हो जाता है तो rotation की वज़े से coriolis force की वज़े से यह सारे जो आप charge particles हैं यह align कर लेते हैं अपने आपको और align करने की वज़े से यह बहुत बड़ा magnetic field जनरेट कर लेते हैं तो इस तरह से हमारे gravity हो जाती है तो यह जो magnetic field है यह combined हो करके gravitational effect को जन्म देगा spiral movement यह charge particles का इससे क्या होगा यह जो coriolis force की वज़े से spiral movement हो रहा है इसका मतलब यह होगा कि separate magnetic field lines जो थी वो roughly align हो जाएंगे same direction में और उनका जो combined effect होगा इससे एक बड़ा magnetic field generate होगा और जो planet का बड़ा magnetic field generate होगा है उसी को हम gravitational pull यह gravity कहते है तो यहां से आपको अच्छे से यहां से continuously particles आ रहे हैं और heat को absorb करके वापस चले जा रहे हैं तो यह देखे इस तरह से continuous movement है इस continuous movement की वज़े से क्या होगा convection convection current की वज़े से magnetic field generate हो जाएगा और साथ साथ रोटेशन होने के वज़े से एक बड़ा magnetic field earth के आसपास generate हो जाता है सारे particles के align होने से और इसी को हम gravitational gravity क कहते हैं तो magnetic poles क्या होती है एक simple bar magnet पे हम नौर्थ पोल और साथ पोल देखते हैं तो हमें पताएगी नौर्थ पोल से magnetic field साथ पोल की तरफ जाता है तो हम जब lines मनाते थे यह सब चीज़े हमने पड़ी हुई हैं अब अर्थ को भी हम अगर एक बड़ी magnet के रूप में देखे तो हमारा जो अर्थ का हमने साथ पोल देखा उसके पास हमारा magnetic north है और हमारा जो नौर्थ पोल है उसके पास हमारा अर्थ का जो है magnetic south है तो इसी लिए क्या होता है जब आप एक बार magnet को suspend करते हैं तो वो इस तरह से north-south में align कर लेती है क्योंकि यह अर्थ का south पोल है और य आपको क्या संदोर के staat ग्राइन कास्राइब आपको से तो हमारे ऑपोजित जहाआर सेक्क पोलBSQué प्यूद्न चाईिक साइरफ करता है कि मैगनेटिक लाइन के इस ट तब इस ते आपकार है उजा है और आध चाहिकly दिए तो आर्थ का जो रौटेशन एक्सेश इस thing kang पास आगर तहिं कर पार मैंडिक की रूट में अर्थ करती आसपास हमारी जो पोल्स वह लाई करती है !! और क्योंकि आसपास कम पास हमारा काम करता है!!! dipole जो field है वो reverse हो जाता है कुछ particular years के बाद और ये सिर्फ earth के लिए true नहीं है बाकी celestial bodies में भी ऐसा होता है ये जो हमने north-south का alignment देखा मतलब अभी शुरू में क्या है south आपका north pole की तरफ है और north आपका south pole की तरफ है कुछ सालों के बाद after few years मतलब वो एक लंबा time period होता है earth पे sun की अगर बात करें तो sun का जो magnetic sphere poles होती है वो 11 साल में opposite हो जाती है reverse हो जाती है earth space में काफी time लगता है तो ये reversal होता रहता है magnetic fields जो है reverse हो जाते है magnetic poles होती है और इस से क्या होगा आपका आपकी magnet bar magnet की position होती है वो भी change हो जाती है तो आप देख लेते हैं geomagnetic reversal क्या होता है geomagnetic reversal और या फिर reversal in earth magnetic field का मतलब ये हुआ कि earth का magnetic field है उसमें positions जो magnetic north और magnetic south की हैं वो interchange हो जाएंगी तो अभी फिलाल हमने क्या establish किया था कि अगर ये हमारी axis है और earth का core को अगर हम एक बार magnet की तरह देखें तो अगर हम जैसे हम बार magnet में north और south pole determine करते हैं तो ये earth का south pole हो गया ये earth का north pole हो गया कुछ सालों के बाद ये reverse हो जाता है मतलब जब ये reverse magnetic reversal हो जाएगा तब हमारा जो true north है और हमारा magnetic north है वो same हो जाएगा और true south और magnetic south same हो जाएगा अब इसको हमने जो है ये हमें कैसे पता चला कि reversal होता है हमने बहुत सारे जो है paleo magnetism study की थी मतलब की rocks में magnetism को study किया था और हमने ये पाया था कि कुछ सालों के बाद rocks की जो magnetic field है वो change हो रही है और rocks का magnetic field जो है earth के magnetic field पे depend करता है इसलिए हमें ये पता चला कि earth का magnetic field भी कुछ time period के बाद change होता रहता है तो ये observe किया गया कि पिछले 20 million सालों में earth का magnetic field हर 2 लाख या 3 लाख साल के आसपास flip हो जाता है reversal जो है उतना periodic नहीं है चितना sun का होता है sun में जो reversal है ये हर 11 साल होता है तो और earth का जो reversal है वो 2 लाख से 3 लाख साल लगते हैं इसलिए जब हम physics की study करते हैं तो हम अपने magnetic magnet का जो north pole हमेशा उपर दिखाते हैं south pole हमेशा नीचे दिखाते हैं मतलब 2 से 3 लाख साल में ये magnetic जो आपका pole का alignment होगा वो भी पार-magnet का change हो जाता है पर हम वो नहीं पढ़ते क्योंकि हमारी lifetime में ऐसा change नहीं होगा इस हर्च इस change में almost 2 से 3 लाख साल लगते है तो जब भी आपका magnetic pole reverse होता है वो odd latitude पे emerge होता है तो even latitude पे emerge नहीं होगा वो odd latitude अब देखिए यह आपका जो है एक नॉर्मल फील्ड है जहां पर हमने इस्टाब्लिश किया था कि हमारे अर्थ के नॉर्थ पूल के पास magnetic साउथ है और अर्थ के साउथ पूल के पास magnetic नॉर्थ है तो हमने यह भी देखा था कि इन लाइन्स मैंगनेट की नॉर्थ से साउ और हमारा जो अर्थ का साउथ पूल है वो भी सिमलर डायरक्शन में हो जाएगा तो जो फील्ड लाइन्स होंगी वो ऑपोजिट हो जाएंगी बिल्कुल चेंज हो जाएंगी इसको हम रिवर्स पॉलारटी बोलते हैं तो अभी तक के डिसकुशन से हमें यह समझ में आ गय जो हम एक पोलार स्थ स्विफ्ट सरी कहते हैं इस मूब्मंट को नॉर्थ और साउथ पॉल के रिवर्सल को हम पोलार शिफ्ट है जिससे अर्थ का मैगनेटिक फील्ड चेंज हो जाता है फिलाल जु एर्थ का मैगनेटिक नॉर्थ पॉल है वो 56 डिग्री नॉर्थ 172 degree west में लाई करता है ये कहां पर लाई करता है ये important है latitude इतना साथ important नहीं है ये लाई करता है Alice Mare Island में जो Northern Canada में अस्तित है और बहुत तेजी से ये drift हो रहा है Siberia की तरफ South Pole, Magnetic Pole की अगर बात करें तो ये Antarctica के coast की आसपास है और ऐसा भी हो सकता है कि Antarctic Circle के भीतर हो Scientist जो है ये सजेस्स करते हैं कि Magnetic North Pole माइगरेट करता है 10 km हर साल तो धीरे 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 वो शिफ्ट करता रहता है 10-10 km बढ़ते हुए Canada से Siberia की तरफ वो मूव कर रहा है Speed जो है पिछले कुछ सालों में काफी तेज जी से Accelerate हुई है और पहले जो है इसका movement 10 km बढ़ता पर पिछले कुछ सालों में 40 km बढ़ता पर आवर के आसपास जो है इस movement की जो shift है वो देखा गया है और ये माना चाहता है कि Siberia पहुंचने में North Magnetic Field को कुछ दशक ही लगेंगे अब देखिए अर्थ कोई एक solid पूरी तरह से तो है नहीं तो हमारा जो magnetic field है वो exactly symmetrical नहीं है और इसलिए आपकी जो magnetic North और magnetic South एंटी पोडल नहीं है एंटी पोडल का मतलब जैसे हम एक straight लंबार मेंगेनेट में straight line देखते हैं अर्थ का North और अर्थ का जो South magnetic poles है इनको हम magnetic dip poles कहते हैं क्योंकि इन में थोड़ा सा dip आता है थोड़ी सी change आती है मतलब सीधी line नहीं होती थोड़ा सा change होता है थोड़ी सी dip है line और इसलिए हम इसको magnetic dip pole कहते हैं अब कॉमपस क्या है यह हमने बच्पन में पढ़ा हुआ था कॉमपस जो है magnetic north को point करता है क्योंकि सबी magnets के दो pole होते हैं North pole और South pole तो North pole जो है एक magnet का वो दूसरी magnet के South pole की तरफ attract होता है Earth क्योंकि एक magnet की तरह behave करती है इसलिए वो बाकी magnets के साथ interact करती है जिससे की बाकी magnets का जो North है Earth के South pole की तरफ align हो जाए तो इसको जो है इसी काम में हम कॉमपस इसलिए हम यूज करते हैं कॉमपस क्या करता है Earth के South pole के साथ अपने North pole को align कर देता है और हमें जो है एक North-South direction शू करता है और इसलिए इसको हम एक navigation tool के रूप में यूज करते हैं पहले के time में जब इतने अच्छे advance जो है हमारी वो नहीं थी technology तब navigation के लिए magnetic compass का यूज करके ही direction sellers directions को determine करते थे और उसी direction में सेल करते थे बट ऐसा नहीं है कि ये exactly हमेशा जो है North की तरफ ही पॉइंट करेगा क्योंकि हम ये देख भी चुके हैं कि Earth का जो magnetic North Pole है वो true North की तरफ नहीं होता तो मतलब Earth का जो magnetic North है वो आपका magnetic North Earth का यहां पे लाई करता ना South Pole के आसपास और आर्थ का जो magnetic South होता है वो आर्थ के ना South Pole की तरफ लाई करता है तो इसलिए ये हमेशा एक्जेक्ली North रिरेक्शन में नहीं शो करेगा बट हमारे Navigation Point of View से अगर हम North Pole की बात करें और Compass की बात करें तो Earth जो है हमारे Geographical North Pole की तरफ Compass जो है पॉइंट करता है तो इसलिए ये अच्छा एक टूल होता है जिससे की हम अपनी पोजिशन को Navigate कर सके अब नेक्स समय टॉपिक देखना है Magnetic Declination का तो Magnetic Declination का मतलब होता है Angle जो Magnetic North और True North के बीच में होता है उसको हम Magnetic Declination बोलते हैं ये Positive होगा अगर इसकी value जो है True North की East की तरफ से आप Determine करेंगे और अगर आप West की तरफ से Determine करेंगे तो ये जो है आपका Negative लाई करेंगे तो ये देखिए जैसे माली जे